नमस्कार सभी को ट्रिक सेंटर की ओर से नमस्कार। आज हम चल रहे हैं प्रमुख चिन्ह एवं प्रतीक। तो इसको आपको याद करवाना ज़्यादा है नहीं, पाँच दस है इसको याद करवाना। ऐसा नहीं कि एक दिन में हम पचास सवाल डाल दें तो पचासों सवाल याद होना चाहिए। पाँच दस ही करते करते विविध पूरा खत्म हो जाएगा। तो किन्हीं को ये याद भी होगा और किसी को याद भी नहीं होगा। तो वीडियो हम उसके लिए बनाते हैं जिसको याद नहीं है, और जिसको याद है तो वो रिपीट कर लें ताकि उसको फ़ायदा हो। ऐसा नहीं सोचे कि हमको याद है तो फिर हम नहीं देखेंगे। देखिए वीडियो को ज़रूर अंत तक, क्योंकि आपको याद है तो फिर समझने में किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा, और जिसको याद नहीं है तो याद करेंगे तो बहुत बेहतर होगा। तो इसलिए ध्यान से सभी को देखेंगे तो देखने से के बाद ये होगा कि आपको सारा समझ में आ जाएगा। तो और इसको बार-बार सुबह शाम जब टाइम मिले एक दो वीडियो चला दीजिए, देखने का कोई ज़रूरत नहीं, सिर्फ सुनते रहिए, सुनते सुनते आपके दिमाग में बैठ जाएगा। पिछला वीडियो जो तीन चार वीडियो हम डाले हुए हैं वो वीडियो को भी रिपीट कीजिए एक बार ज़रूर। नहीं टाइम मिले तो हेडफोन लगा के वीडियो चला दीजिए, सुनते रहिए। सुनने में तो कोई दिक्कत हो, होता नहीं है किसी को, इसलिए सुनिए वीडियो को, क्योंकि नहीं सुनेंगे तो फिर आपको दिक्कत होगा, भूल जाएंगे। इसलिए दो तीन बार सुन लेंगे, एक बार देख लीजिए, उसके बाद दो तीन बार सुन लीजिए, तो फिर किसी प्रकार का आपको दिक्कत नहीं होगा। तो चलते हैं हम अब याद करवाते हैं प्रमुख चिन्ह। तो पहला है कि रेड क्रॉस। तो रेड क्रॉस ऐसे होता है, रेड क्रॉस आप देख रहे हैं कि रेड क्रॉस यानी प्लस का सिंबल। तो ये प्लस का सिंबल क्या है, या इस तरह से लिखा है, ऐसे भी कर सकते हैं। तो रेड क्रॉस या आप कहोगे प्लस का सिंबल, तो प्लस के सिंबल को आपको याद रखना है। तो आप दिमाग लगाइए इसमें, किसी को याद भी होगा लेकिन जिसको याद नहीं है याद रखने का हम तरीका बता दें, क्योंकि बहुत इजी चीज़ है, लेकिन इजी चीज़ ही गलत करवाता है स्टूडेंट को। वो इजी समझ लेता है, इसलिए वो गलत आंसर तैयार कर लेता है। आपसे गलत नहीं हो तो याद रखने का तरीका सीखिए। तो रेड क्रॉस, तो रेड क्रॉस अभी हम तुरंत चिन्ह बताए हैं कि रेड क्रॉस इस तरह चल रहा है। तो रेड क्रॉस आपका डॉक्टरी सहायता है। तो डॉक्टरी सहायता हम कैसे रखेंगे इसको, रेड क्रॉस। तो डॉक्टर क्या करता है कि चीर फाड़ करता है, चीर फाड़ करता है तो ब्लड उसमें निकलता है। ब्लड कैसा होता है, रेड होता है, रेड होता है और क्रॉस करता है। कैसे ब्लड निकलता है, जब वो काटता है, क्रॉस करता है, तब ब्लड निकलता है। तो क्रॉस मतलब होता है काटना, एक मतलब समझ लीजिए क्रॉस मतलब काटना। तो यहाँ पर क्रॉस किए थे एक दूसरे को काटे ना, तो डॉक्टर क्या करता है, काटता है। तो काटता है तो ब्लड निकलता है। कैसा ब्लड निकलता है, रेड ब्लड निकलता है। तो रेड क्रॉस आपका क्या हो गया, डॉक्टरी सहायता। कोई दिक्कत नहीं है, रेड क्रॉस आप समझ सकते हैं कि डॉक्टरी सहायता है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब आइए लाल त्रिकोण। तो त्रिकोण मतलब थ्री सिंबल, डबल था यहाँ, थ्री हम कर दिए, कोई दिक्कत इसमें किसी को नहीं है। लाल त्रिकोण, अब समझिए कि लाल त्रिकोण क्या है, परिवार नियोजन। तो डॉक्टरी सहायता डबल क्रॉस था तो वो डॉक्टरी सहायता हो गया, और लाल त्रिकोण भी परिवार नियोजन। परिवार नियोजन क्या है, डॉक्टर से ही संबंधित यह है परिवार नियोजन। परिवार नियोजन को हम समझा देते हैं कि परिवार नियोजन क्या है। परिवार नियोजन यह है कि जैसे किसी को बच्चे होते हैं, दो तीन चार पाँच कुछ भी होते हैं, तो सरकार बोलती है कि परिवार नियोजन अपनाइए। इसका मतलब है कि आपका बच्चे दो से तीन होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो परिवार नियोजन उसी को बोलते हैं कि ज़्यादा जनसंख्या नहीं बढ़ाना है, परिवार नियोजन परिवार को सीमित रखना है, उसी को बोलते हैं परिवार नियोजन। तो परिवार नियोजन में सरकार कितने याद रखेंगे, लाल त्रिकोण बोला, लाल त्रिकोण मतलब कितने, तीन, तीन क्रॉस आया, तीन क्रॉस मतलब तीन बच्चे, तो तीन बच्चे आया तो ये संबंधित किससे हो गया, परिवार से संबंधित हो गया। तो परिवार नियोजन आप याद रखिएगा, लाल त्रिकोण, डबल क्रॉस डॉक्टरी, लाल त्रिकोण हो गया तो त्रिकोण परिवार नियोजन, तीन बच्चे, परिवार नियोजन परिवार से संबंधित हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। आगे है सफेद झंडा, तो अब दिमाग रखेंगे कि सफेद झंडा, सफेद मतलब तो व्हाइट, तो व्हाइट झंडा के लिए आप समझेंगे कि सफेद झंडा में आपको दिमाग लगाना चाहिए सफेद, सो से सफेद, सो से संधि, दिख रहा है आप सभी को, सो से सफेद, सो से संधि, सो से समर्पण। तो सफेद झंडा यानी व्हाइट झंडा जो होगा आपका संधि का प्रतीक होगा। तो संधि आपका क्या होता है इसको समझना है कि संधि आपका होता है कि मेल मिलाप, मेल मिलाप करना उसको हम संधि बोलते हैं। तो मेल मिलाप कर दीजिए तो वो आपका संधि हो जाएगा। तो सो से सफेद, सो से संधि, सो से समर्पण, तो सफेद झंडा क्या हो गया, संधि का प्रतीक और समर्पण का प्रतीक। कोई दिक्कत इसमें नहीं है। ऊपर से फिर से एक बार आते हैं कि रेड क्रॉस, तो रेड क्रॉस, रेड हो गया लाल, और क्रॉस चीरना फाड़ना, डॉक्टरी सहायता, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद फिर आपका है लाल त्रिकोण, लाल त्रिकोण मतलब थ्री सिंबल, थ्री सिंबल परिवार नियोजन, तीन बच्चे परिवार नियोजन। सफेद झंडा, सो से सफेद, सो से संधि, सो से समर्पण, तो सफेद झंडा क्या हो गया, समर्पण या संधि का प्रतीक। संधि मतलब मेल मिलाप, समर्पण का प्रतीक हो गया, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब चलते हैं आगे, आपको दिख रहा है कि लाल झंडा, तो लाल झंडा, लाल का प्रतीक आपको पता होगा कि लाल झंडा हम किसको बोलते हैं। लाल, लाल मतलब खतरा। जैसे कोई भी चीज़ होता है कि वहाँ लाल झंडा गाड़ देता है, लाल झंडा मतलब खतरा है, उधर नहीं जाइए आप। जैसे ट्रेन में आप चलते हैं तो सिग्नल है, किसी में लाल है किसी में ग्रीन है, तो लाल की तरफ इंडिकेट करता है कि उधर खतरा है, उस तरफ आपको नहीं जाना है। तो लाल झंडा आपका हो गया खतरा का प्रतीक, कोई दिक्कत नहीं, खतरा का प्रतीक, क्रांति का प्रतीक बोल सकते लाल झंडा।
लाल हो गया, ये तो जनरली सभी को याद भी होता है, इसमें कोई बराची नहीं है कि लाल झंडा किसका हो गया, क्रांति या खतरा। अब आइए झुका हुआ झंडा, तो झुका हुआ झंडा को हमको याद रखना है कि झुका हुआ झंडा क्या होगा। तो झुका हुआ झंडा आपका लिखा हुआ है कि राष्ट्रीय शोक संकेत, राष्ट्रीय शोक संकेत झुका हुआ झंडा आपका हो गया। तो झुका हुआ झंडा को आप याद रखेंगे राष्ट्रीय शोक संकेत। अब इसको कैसे याद रखना, आप याद कीजिए, सभी पढ़े लिखे हैं। तो जब कभी हमारे सैनिक, हमारे सैनिक कभी शहीद हो जाते हैं तो सारे स्कूल में आपको याद होगा कि आप खड़े होके सर को नीचे झुका के, नीचे झुका के और आंखें बंद करके उसको श्रद्धांजलि देते हैं, देते हैं ना। तो कैसे करते हैं, झुक के करते हैं। राष्ट्रीय शोक, तो राष्ट्रीय शोक मतलब क्या, देश के लिए शोक है। शोक दिवस मतलब कोई अनहोनी हो चुका है, उसी के लिए शोक मनाना है हमको। तो शोक कैसे बनेगा, जब झुक जाएंगे आप तब शोक मनना शुरू हो जाएगा। आपका सर नीचे होगा या झंडा नीचे होगा तो शोक मनाया जाएगा। तो झुका हुआ झंडा, झुक गया झंडा, झुकता कभी नहीं है। हर हमेशा तिरंगा ऊपर उठता है और फहरते रहता है, झुकता कभी नहीं। जिस दिन झुका है उसको हम बोलते हैं शोक, राष्ट्रीय शोक। शोक मतलब अनहोनी हो गया है, तो उसी को हम बोलते हैं शोक का प्रतीक। आप झुकते कब हैं, जब, जब आपको किसी प्रकार का दिक्कत होता है, कोई गलती कर हो जाती है, तो उसी को झुक, झुक जाता है, उसी को हम बोलते हैं राष्ट्रीय शोक। कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं। अगला आपका दिख रहा है कि काला झंडा, तो काला झंडा सभी को दिख रहा है। तो काला झंडा को हम लिखें विरोध का प्रतीक। काला झंडा विरोध का प्रदर्शन, विरोध कर रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, काला झंडा। तो जैसे कुछ आदमी कमेंट करते हैं कि सर ये इजी है, ये याद है, तो उस, उसके लिए है ये कि जिसको याद है तो वो आराम से देख लेंगे। हम वीडियो उन्हीं के लिए बनाते हैं जिसको कुछ नहीं पता है, जो एकदम ज़ीरो है। आप मेरे साथ तो चलते जाइए कंटिन्यू, ज़्यादा के चक्कर में नहीं रहना है। जितना हम याद करवा रहे हैं याद करना है, उसके बाद एक्स्ट्रा पढ़ लेना है, सब आएगा। हम ऐसा नहीं कि सब के छोड़ देंगे, सब पर जाएंगे हम। जितने भी है दिल्ली सल्तनत है या फिर बहुत चीज़ है, तो सभी को हमको बताना है, एक एक तरफ से हम बताएंगे। और जिसको याद है तो कोई दिक्कत नहीं, जिसको नहीं याद है वो देख लीजिए, जिसको याद है वो रिपीट कर लीजिए। काला झंडा, तो काला झंडा क्या हो गया, विरोध का प्रतीक। विरोध, काला नहीं बोलता कि मन में काला है क्या, मन में काला है मतलब क्या, उसके अंदर विरोध है, किसी के प्रति काला है तो इसका मतलब आप उसका विरोध कर रहे हैं, तो काला झंडा हो गया विरोध का प्रतीक, काला झंडा आपका हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। विरोध कब होगा? मन में काला होगा। जैसे बोलता दाल में काला है, दाल में कुछ काला है, इसका मतलब है कि विरोध प्रदर्शन वो कर रहा है, तो काला झंडा क्या हो गया आपका विरोध का प्रतीक। ऊपर से एक बार फिर चलते हैं, रेड क्रॉस, क्रॉस फाड़ना चिरना, रेड खून निकालना, डॉक्टरी सहायता। लाल त्रिकोण तीन बच्चे, परिवार नियोजन। सफेद झंडा सो से सफेद, सो से संधि, सो से समर्पण। लाल झंडा क्रांति या खतरा। झुका झंडा झुक झुक गया है, शोक का प्रतीक, राष्ट्रीय शोक। काला झंडा विरोध प्रदर्शन, काला झंडा विरोध प्रदर्शन, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब चलते हैं आगे। आगे आपका पॉइंट क्या दिख रहा है देखिए आप, कि आगे आपका पॉइंट है कि उल्टा झंडा, उल्टा, तो उल्टा झंडा क्या आपका है? राष्ट्रीय विपदा। राष्ट्रीय विपदा क्या हो गया? उल्टा झंडा। तो उल्टा झंडा विपदा पहले हम समझते हैं राष्ट्रीय विपदा क्या है। विपदा मतलब होता है कि आदमी बोलता है विपत्ति पड़ गया, तो विपत्ति पड़ गया मतलब बहुत बड़ा कष्ट हो गया। विपत्ति पड़ना मतलब एक तरह का नुकसान होना, नुकसान होना को विपत्ति बोलते हैं। जैसे अभी कोरोना वायरस है, तो कोरोना वायरस है तो क्या राष्ट्र को एक विपत्ति पड़ा ना। उल्टा झंडा को हम बोलते हैं राष्ट्रीय विपत्ति। जब उल्टा हो जाएगा तो उसको हम बोला जाएगा राष्ट्रीय विपत्ति। जैसे राष्ट्रीय विपत्ति अभी चल रहा है, कोरोना वायरस हो गया तो राष्ट्रीय विपत्ति हो रहा है, तो उल्टा झंडा चल रहा है। उल्टा झंडा को हम क्या मानेंगे? राष्ट्रीय विपत्ति। राष्ट्रीय विपदा या विपत्ति कोई दिक्कत नहीं है, राष्ट्रीय विपदा कोई दिक्कत इसमें नहीं है, राष्ट्रीय विपदा हो गया, उल्टा झंडा। कबूतर, ये आपको पता है कि कबूतर शांति का प्रतीक होता है। कबूतर आपका क्या हो गया? शांति का प्रतीक कबूतर, इसको याद रख सकते हैं, कबूतर शांति के प्रतीक। ऊपर से फिर से आते हैं, रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता, लाल त्रिकोण परिवार नियोजन, सफेद झंडा संधि, लाल झंडा क्रांति, झुका झंडा राष्ट्रीय शोक, काला झंडा विरोध, उल्टा झंडा राष्ट्रीय विपदा, कबूतर शांति का प्रतीक, कबूतर शांति का प्रतीक, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। बांह पर काली पट्टी, बांह पर काली पट्टी शोक या दुख, दुख जब आपको होगा तो बांह पर काली पट्टी आप बांधेंगे। क्या करेंगे आप? जब दुख होगा, जब तकलीफ होगा तो आपको बांह पर काली पट्टी बांधनी होगी। और रियली सच्चाई में दुख आपको है तब, बनावटी दुख है तो तब तो कोई बात नहीं है। तो बांह पर काला पट्टा कब बांधेंगे आप? जब आपको दुख होगा तो बांह पर काला पट्टा बांधेंगे, नहीं तो जिस दिन तकलीफ होगा एक दिन बांह पर काला पट्टा बांध लीजिएगा, ज़िंदगी भर के लिए याद रह जाएगा। तो बांह पर काला पट्टा शोक दुख, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब एक बचा है पॉइंट आपका कि चक्र, कृष्ण भगवान का चक्र, तो कृष्ण भगवान का चक्र क्या होगा? प्रगति। प्रगति होगा तो चक्र चलेगा। तो चक्र को देखिए, चक्र घूमता है, घूमता है मतलब प्रगति करता है, तरक्की करता है। तो तरक्की करता मतलब जब भी आप तरक्की करेंगे तो राष्ट्रीय चक्र, चक्र, चक्र को हम क्या रखेंगे? प्रगति करना, बढ़ना, प्रगति करना मतलब बढ़ना, वृद्धि होना। जैसे आप चक्र, चक्र क्या होता है? स्पीड में घूमता है, स्पीड में घूमता है तो कृष्ण भगवान का चक्र क्या होता है? एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है। तो उसको हम क्या मानेंगे? राष्ट्रीय प्रगति। प्रगति कर रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ना मतलब प्रगति, राष्ट्रीय प्रतीक है, यहाँ पर प्रगति का प्रतीक है। तो प्रगति मतलब बढ़ना होता है, इसीलिए इसको याद रखेंगे चक्र को प्रगति। कोई दिक्कत नहीं है। एक बार फिर से ऊपर से आते हैं। आपका लिखा हुआ है कि रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता, डॉक्टर रेड क्रॉस चीरना फाड़ना, लाल त्रिकोण तीन गो परिवार नियोजन, तीन बच्चे परिवार नियोजन, सफेद झंडा सो से संधि, सो से सफेद, सो से समर्पण, लाल झंडा क्रांति, झुका झंडा राष्ट्रीय शोक, झुक गया राष्ट्रीय शोक, काला झंडा विरोध, उल्टा झंडा राष्ट्रीय विपदा, कबूतर शांति, बांह पर काली पट्टी राष्ट्रीय शोक या शोक या दुख जो रखना है, याद रखिए इसको। चक्र प्रगति, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, इसको याद रखिए आप, बार बार सुनिए, नहीं मन लगे तो वीडियो चला दीजिए और सिर्फ सुनते रहिए। सुनने में किसी को पैसा कौड़ी नहीं जाता है, सुनते सुनते आपको याद हो जाएगा। और थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन होगा तो जैसे ऐसे आद, आप आदत डालिए कि ऑप्शन में हम सही मार रहे हैं कि नहीं है। ऑप्शन में आप यदि सही मार रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको पूरी तरह याद, जैसे कोई पूछ देता है तो हम बोल दिए या नहीं बोल पाए तो उससे पूछो कि ऑप्शन बताइए, हम ऑप्शन में सही कर देंगे। ऑप्शन पकड़ने के लिए सीख गए तो समझिए आप बहुत बड़ा तरक्की कर रहे हैं। ऑप्शन का खेल है, क्योंकि चार ऑप्शन आपके एग्जाम में रहता है, ऑप्शन आपको पकड़ में आ गया तो फिर आप बना सकते हैं, कंपटीशन को पास कर सकते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, आज इतना ही रहने देते हैं। देखिए सुबह शाम हम वीडियो, सुबह में जी के जी एस डालते हैं और शाम में आपका मैथमेटिक्स जा रहा है। कंटिन्यू आप देखते जाएंगे, देखते देखते आपका कोर्स बढ़ते हुए चला जाएगा और आपको किसी प्रकार का दिक्कत नहीं। एक बार नहीं हो, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, चार बार देखिए, कंटिन्यू देखिए। जब आपका मन भर नहीं जाए उतने बार देखिए तो फिर आपको किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। चलिए रहने दीजिए, फिर आगे अगले कल वीडियो में मिलते हैं।